नमस्कार, आप देख रहे Rajdhani Samachar. बात की जाए भोपाल और मध्य प्रदेश की राजनीति, जिस प्रकार से नगर निगम के चुनाव और पंचायत चुनाव, हमारे पास आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पंकज सिंह है। बात करेंगे आम आदमी पार्टी की मध्य प्रदेश में नगर परिषद और नगर पालिका और, और नगर निगम में क्या भूमिका रहेगी, इस बार कैसी तैयारी है और क्या रूपरेखा है?
आम आदमी पार्टी मध्य प्रदेश के अंदर लगातार जो नगरीय निकाय चुनाव हैं उन चुनावों की तैयारी में है। हम लोग जो मध्य प्रदेश के अंदर नगर निगम 16 हैं, 98 नगर पालिका हैं, फिर दो सौ बानवे नगर परिषद हैं, उनमें से हमने ज़्यादातर जगहों पे मैपिंग किया है कि कहाँ कहाँ हमारी क्या ताकत है और उस ताकत के अनुरूप हम जनता के सामने पूरा और ठोस विकल्प रखेंगे। भोपाल के अंदर भी, भी हमारी तैयारी है, कई वार्ड हमारे बहुत अच्छे हैं और मैं आपको बता दूँ कि जनता भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस दोनों पार्टियों से त्रस्त है। इस बार अरविंद केजरीवाल जी का जो दिल्ली का मॉडल है, उस मॉडल को जनता अपनाना चाहती है, जनता आम आदमी पार्टी को मौका देना चाहती है। ये न केवल एक या दो वार्ड में घूम के, बल्कि पूरा प्रदेश घूमता हूँ मैं। भोपाल के अलग-अलग विधानसभाओं में जो अलग वार्ड हैं, मोहल्ले हैं, वहाँ पे भी हमारे कार्यकर्ता साथी, मैं खुद वहाँ पहुँचता हूँ। तो फील्ड की मैं बात बता रहा हूँ कि जनता अब विकल्प चाहती है। जनता जुमलों से परेशान हो चुकी है, जनता जनता झूठे वादों से परेशान हो चुकी है। जनता ऐसे लोग अब राजनीति में देखना चाहती है जो वादा करें, उस वादे को निभाएं। इस देश के अंदर एकमात्र आम आदमी पार्टी है जो कहती है वो करती है। हमने दिल्ली में जो कहा, जितने वादे किए, पूरे एक एक वादा हमने पूरा किया। पंजाब ने हमने जो कहा है, एक एक वादा हम निभा रहे हैं, कर रहे हैं। तो जनता को विश्वास हो रहा कि आम आदमी पार्टी ईमानदारी से जनता के लिए काम कर सकती है।
मध्य प्रदेश में क्या मस्जिद, मंदिर और हनुमान चालीसा जैसे मुद्दा भूल कर जनता इसे भुला कर क्या शिक्षा और बेरोजगारी के मुद्दे पर क्या पार्टी को चुन सकेगी?
देखिए, मैं इसमें इतना ज़रूर कहूँगा कि धर्म आस्था का विषय है, भगवान आस्था के विषय हैं। मैं भी भगवान को मानता हूँ, मैं भी धर्म मानता हूँ, मैं भी मंदिर जाता हूँ, पूजा करता हूँ। और जिसकी जो आस्था है, कोई जिसकी मस्जिद में आस्था है मस्जिद जाता है, किसी की गुरुद्वारे में आस्था है वहाँ जाते हैं, कोई गिरजाघर में आस्था है वहाँ जाते हैं, जैन धर्म के हैं तो अपने पूजा पद्धति करते हैं। सबका सम्मान है। धर्म बड़ी चीज़ है, जीवन जीने का ढंग है, लेकिन वोट के लिए, राजनीति के लिए धर्म का उपयोग करना गलत है। तो मैं समझता हूँ जनता बड़ी सयानी है, जनता सब समझती है कि कौन क्या कर रहा है। जनता को भाई धर्म का तो सम्मान सब लोग करते ही हैं, उसके अलावा उसके साथ साथ भाई हमारा धर्म क्या कहता है? इंसानियत की बात करता है। इंसान की पीड़ा को हरना, इंसान के लिए अच्छी व्यवस्था लाना, हर इंसान का जो दुख दर्द है उसे दूर करना, यही तो हमारा धर्म सिखाता है। तो उसी धर्म की बात अगर हम कहें तो जो लोग भी राजनीति में आए हैं, जो उनका सेवा का काम है, उसको ईमानदारी से करना चाहिए। भाई पार्षद को कितना पैसा मिलता है उसे पाँच साल का हिसाब जनता के सामने देना चाहिए कि उसने क्या क्या विकास कार्य किए हैं, कितना खर्च किया है। यहाँ के आलोक शर्मा जी महापौर हैं, वो जनता के सामने आके हिसाब दें कि कितना बजट भोपाल का एक साल का है, पाँच साल में इतना पैसा हमने किन किन चीज़ों में खर्च किया। ईमानदारी से रखें, तब तो समझ में आएगा कि उन्होंने धर्म का काम किया, असल में जनता की सेवा की कि नहीं की। तो मैं बता दूँ कि अच्छी शिक्षा, अच्छा स्वास्थ्य, लोगों को साफ सफाई, जो एक एक रुपए जनता के लिए आ रहा है वो जनता के लिए खर्च करना, जनता की दिन रात सेवा करना, यही असली धर्म है। तो राजनैतिक व्यक्ति का धर्म ये है कि लोगों का दुख दर्द दूर करे, उसको उसकी सुविधाएँ दे। तो आम आदमी पार्टी इस पैमाने पे सबसे आगे है। हम लोग धर्म का भी सम्मान करते हैं और जो हमारा धर्म कह, कहता है कि कर्म पे विश्वास रखो, कर्म के आधार पर ही धर्म आपको आगे बढ़ाता है। तो हम कर्म पे चलते हैं कि हमारा कर्म है कि हर व्यक्ति को उसको जो बुनियादी ज़रूरतें हैं, रोटी, कपड़ा, मकान के अलावा शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, पानी, ये भी आज बुनियादी ज़रूरतें हैं, वो हम पूरा करें।
मध्य प्रदेश में आपने देखा होगा एक बड़ा मुद्दा बना रखा बुलडोजर को लेकर, कहीं अपराधियों पर चलाया जा रहा है तो कहीं अपराधियों पर नहीं चलाया जा रहा है। कांग्रेस भाजपा एक एक बड़ा मुद्दा आपने देखा होगा कुछ महीनों से लगातार, क्या रहेगी अब क्या कहना है?
देखिए, मैं ये ज़रूर कहूँगा कि मुख्यमंत्री या सरकार किसी एक ग्रुप की नहीं हो सकती, किसी एक पार्टी की नहीं हो सकती या एक किसी समुदाय की नहीं हो सकती। भाई जो भी गलत करे, किसी भी जाति का हो, धर्म का हो, कोई भी व्यक्ति हो, उसको उसके गलत की सज़ा देनी चाहिए, पहली चीज़। दूसरी बात ये भी है कि भाई आप बुलडोज़र चलवा रहे हो, आप कम से कम कोर्ट का सम्मान तो कर लो। कोर्ट ने अगर आदेश दिया कि भाई जाके बुलडोज़र चलाइए, कोर्ट ने आदेश दिया कि ये करिए तो करिए, नहीं तो कोर्ट का भाई न्याय प्रक्रिया का सम्मान करिए। अब आपने देखा होगा कि नीमच में एक भाजपा का नेता किसी व्यक्ति को पीट पीट के बुजुर्ग को मार देता है, जैन समाज के व्यक्ति को, कि वो मुस्लिम है कि नहीं, उस बात पूछ रहा है, वीडियो वायरल हो गया, उसके घर पे तो बुलडोजर नहीं चली, शिवराज सिंह चौहान ने नहीं चलाया, ये कौन सा मामला हो गया?
बुज़ुर्ग जैन समाज के।
उनके कई मंत्री, कई विधायक भ्रष्टाचार में लिप्त हैं, उन पे भी बुलडोजर चलनी चाहिए।
और जो अगर आप यही व्यवस्था देना चाहते हो, यही करना चाहते हो, तो फिर जो गलत है उसके घर में चलाइए। आप, आपके चाहे अपने हों या पराये हों, सबको एक नज़र से देखिए। आप मुख्यमंत्री पूरे प्रदेश के हैं, किसी एक पार्टी के नहीं हैं, किसी एक ग्रुप के नहीं। तो ये है। और दूसरा सबसे बड़ी बात मैं ये कहना चाहूँगा, इस देश का नागरिक होने के नाते और संविधान थोड़ा बहुत जो हम लोग समझते हैं, न्याय प्रक्रिया समझते हैं कि हर व्यक्ति को संविधान का और न्याय प्रक्रिया का सम्मान करना चाहिए। देश संविधान से चलेगा, न्याय पे विश्वास से चलेगा, पुलिस प्रशासन पे विश्वास से चलेगा। उसको उसका काम ईमानदारी से करने दिया जाए, उस पर दबाव डाल के राजनीतिक हथकंडा ना बनाया जाए।
पंजाब में आपके मंत्री के ऊपर जो कार्रवाई की गई है भ्रष्टाचार को लेकर, तो क्या ये रणनीति मध्य प्रदेश में लागू रहेगी? उस पर उस पर भी आप क्या कहना चाहते हैं?
देखिए, पंजाब में जो हुआ, हमारे स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर सिंगला के विषय में बात आई, वो सिर्फ वर्तमान मुख्यमंत्री भगवंत मान जी तक बात आई थी। वो चाहते तो दबा जाते। और कई भाई ऐसा नहीं था कि भाई बीस परसेंट, तीस परसेंट या एक परसेंट की मांग थी। हम ये कहना चाहते हैं कि हम जीरो टॉलरेंस करेंगे भ्रष्टाचार के खिलाफ। इससे पहले 2015 में अरविंद जी ने भी अपने एक मंत्री को हटाया था, मात्र पाँच लाख रुपए के वो घूस मांग रहा था। तो चाहे वो सौ रुपए की घूस हो, चाहे पाँच लाख की हो, चाहे पाँच सौ करोड़ की हो, भ्रष्टाचार तो भ्रष्टाचार है, हम उसको बर्दाश्त नहीं करते। लेकिन भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस के नेताओं के लिए मैं कहना चाहता हूँ, उसके लिए अंदर ईमानदारी चाहिए, अच्छी नीयत चाहिए और देश के प्रति, समाज के प्रति एक समर्पण चाहिए। अरविंद जी ने कहा कि भ्रष्टाचार देश से गद्दारी है, भारत माता से गद्दारी है और भ्रष्टाचार हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, भारत माता के साथ गद्दारी बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये बात भाई यहाँ तो हम देखते हैं कि पार्षदों को बचाने में भारतीय जनता पार्टी पूरी ताकत लगा देती है, विधायकों को बचाने में लगा देती है, मंत्री तो बहुत बड़ी चीज़ है, या कांग्रेस पार्टी यही करती है। तो ऐसे समय में आम आदमी पार्टी ने एक बड़ा संदेश देश के लिए दिया है। भगवंत मान जी को, अरविंद केजरीवाल जी को मैं एक पार्टी का कार्यकर्ता होने के नाते और इस देश का नागरिक होने के नाते धन्यवाद भी देना चाहूँगा कि जो सुचिता की बात और जो राजनीति में सुचिता का संदेश आपने दिया है वो काबिले तारीफ है और देश के लिए एक मिसाल है।
हमारे साथ आम आदमी पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष पंकज सिंह थे। लगातार कई मुद्दों पर चर्चा हुई, चाहे नगर निगम के चुनाव या मध्य प्रदेश राजनीति या भारत की राजनीति पर। Rajdhani Samachar से नीरज विश्वकर्मा की रिपोर्ट, भोपाल।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.